Hello guys, welcome back to the new video देखा जाए तो 20,000 के price point पर इस टाइम पर काफी सारे new smartphone premium design के साथ launch हो रहे हैं तो confusion काफी एदा create हो रहा है कि 20,000 के price point पर कौन सा smartphone लेना चाहिए जो कि सारी requirement को fulfill कर सके दोस्तो आज की इस वीडियो के अंदर मैंने top 3 latest smartphone select की हैं जो कि आपको इस टाइम पर 20,000 के price point पर देखने हो मिल जाएगी एकदम feature loaded smartphone है और काफी अच्छी premium design दी गई है टॉप latest model है without time waste की तीन स्मार्फोनों के बारे मैं आपको बताने वाला हूँ दोस्तो without skip की आप पूरा वीडियो देख लेना जली दोस्तो वीडियो को शुरू करते हैं वीडियो को शुरू करने से पहले आप चैनल पर नहीं आएं सब्सक्राइब कर लेना चैनल को और बेल आइगन की बटन को प्रेस कर लेना इससे बहुत ज़्यादा हमें support मिलती है दोस्तो इस लिस्ट का first smartphone रहता है Realme की तरफ से Narjo 60 5G यह smartphone Realme की तरफ से recently launch हुआ है कुछ ही time पहले इसमें काफी ची premium unique type की design दी गई है और BCR के अंदर आपको देखने हो मिल जाता है specs मैं आपको step by step explain कर देता हूँ सबसे पहले बात करते हैं smartphone की display के बारे में इसमें Super AMOLED 6.43 इंचिस की display देखने हो मिलती है 90Hz का refresh rate डिस्पले में Gorilla Glass 5 की protection दी गई है no doubt flagship display है Octa Core Media Tech Dimensity 6020 7nm के साथ आपको truly 5G smartphone देखने को मिलता है Android version आपको out of the box 13 पर देखने हो मिलेगा latest Realme UI 4.0 पर यह smartphone रन करता है इसमें आपको dedicated slot देखने हो मिलता है 8GB ने 1208GB का base variant है and main camera आपको 64 में आप इक्सल का देखने हो मिलता है rear part में dual camera setup है 2.5 बिक्सल का आपको depth lens भी दिया गया है front में 16 में आप इक्सल का selfie camera है दोस्तो साथी 3.5M का jack देखने हो मिलता है इन डिस्पले fingerprint sensor है 5000 mAh की बैटरी है 33W की far charging support दी गई है Mars Orange and Cosmic Black ये दो premium color scheme देखने हो मिलती है इसका top variant आपको 18,000 का देखने हो मिल जागा considerate कर सकते हैं build quality के बारे हम बात करें तो इसमें आपको back में eco leather plastic की finishing देखने को मिलेगी जो की आपको leather finishing के साथ देखने हो मिलती है frame आपको plastic कर दिया गया है already explain कर दिया है कि डिस्पले में गुल ले glass 5 की protection दी गई है 182 gram का वीटा है और 7.9 mm की थिखने से definitely purchase कर सकते हैं इस price point पर बात करते हैं next smartphone के बारे में जो की रहता है infilix की तरप से GT10 pro दोस्तों यह smartphone आपको flip card पर देखने हो मिल जाएगा लेकिन अभी यह smartphone market में launch नहीं हुआ है कुछी दिनों में market में देखने को मिल जाएगा 20,000 इसके price show कर रहा है like flip card पर आप checkout कर सकते हो बाकि unit type की design देखने हो मिलती है 900 nits की peak brightness है इसमें आपको octa core media tech dimensity वाला 8050 pro सा देखने हो मिलेगा 6 nanometer के साथ आता है android version 13 पर भेज़ जाए xos 13 पर यह smartphone रन करता है dedicated short देखने हो मिलेगा 8gb ram 256gb का आपको base brand देखने हो मिलेगा UFS 3.1 type की storage है rear part में triple camera setup है main camera 108 में अभी चलका है 2-2 100 pixel के macro depth है 4K 30 fps में maximum video record कर सकता है front में आपको 32 100 pixel के selfie camera देखने हो मिलता है dual LED flashlight के साथ आता है यह smartphone stereo speakers भी है 3.5 mm का jack है in display fingerprint sensor है 5000 mAh की बैटी है इसमें आपको 45 बाट की far charging support देखने हो मिलेगी 2 premium कल स्कीम है cyber black mirage silver no doubt smartphone के अंदर आपको 666,000 के around and to do score देखने को मिलता है बात करते हैं smartphone की build quality के बारे में तो दोस्तो इसमें आपको LED strip light देखने को मिलेगी इस smartphone के back में जो कि यह smartphone like similar रहता है nothing phone बन की तरह उसी की तरह इसमें आपको new type की design देखने को मिलती है back में इस price point पर value for money है काफी अच्छे feature देखने को मिलती है no doubt बात करते हैं इस list के third and last smartphone के बारे में जो की रहता है दोस्तो LAWA की तरप से अगने 2 यह smartphone LAWA की तरप से market में 20,000 का launch हुआ था लेकिन इस price point पर इतने सारे feature offer किये गए थे इस smartphone के अंदर जो की इस smartphone ने काफी ज़्यादा sale achieved की है like Flipkart और Amazon दोन प्लेटफोर्म से जिसकी विज़से अभी यह smartphone दोन प्लेटफोर्म पर stock में नहीं है और इसके price भी थोड़े से बढ़ गया है like यह smartphone आपको 21,000 या फिर 22,000 का देखने को मिलेगा 2000 प्राइस इस smartphone पर लाइक बढ़ा दिया गया है कंपनी की तरप से क्योंकि price की point of view से feature loaded smartphone है step मैं आपको बता जेता हूँ step by step features सारे सबसे पहले बात कर लेते हैं smartphone के display के बारे में AMOLED 6.78 इंचिस का display panel दिया गया है जिसमें 120 Hz का refresh rate है 1 billion colors की support है display में HDR 10 plus की support है 950 nits की peak brightness है और 37 में आपको processor देखने हो मिलेगा Octa-core MediaTek Dimensity 7050 आपको 6 nm के साथ 5G processor देखने हो मिलेगा Android version latest 13 पर वेजड है Out of the box 13 पर ही देखने हो मिलेगा 8GB RAM 250 6GB का आपको base variant देखने हो मिलेगा एक ही variant आता है company की तरप से रीर पार्ट में quad camera setup है 50 MB का main primary camera 8 MB का ultra wide 4K 30 fps में maximum video record कर सकते हैं front में 16 MB का selfie camera देखने हो मिलेगा OTG support करता है in-display fingerprint sensor है 4700 damage की battery है 66 watt की far charge देखने हो मिलता है एक ही जो की company की तरप से एक ही color option offer किया गया है जो की आप official वीडियो में भी देख पा रहोगे को ये smartphone fulfill करता हो तब बाकी premium in hand feel देखने को मिलेगी because cup display offer की गई है वीडियो अच्छे लगी वीडियो को like कर देना तीनों smartphone में से आपकी जो भी requirement को fulfill करता हो उसको buy कर सकते हैं चैनल पर पहली वार आएं subscribe कर लेना bell icon के button को press कर लेना मिलते हैं आप सके लिए और कैसी नहीं इंट्रेस्टिंग और updated वीडियो में दोस्तों तब तक के लिए bye bye and take care